चार चौक सोलह, तीन सत्ते इक्कीस और चार पच्चीस, चार सत्ते उनपचास, छः चौक चौबीस और सात इकतीस, तीन त्रक नौ, आठ दूनी सोलह और तीन उन्नीस, एक एकन एक, चार पंजे बीस और एक इक्कीस। इस तरह से कितना फटाफट गुणा किया, आप भी सीख सकते हैं। जादू है या नशा है, गणित का यही तो मज़ा है। किस तरह से किया है तो आप अभी मैं आपको समझाने वाला हूँ। इसी तरह की और भी ट्रिक आपको एक वीडियो आई कार्ड में मिल जाएगा, बाकी के डिस्क्रिप्शन में जा कर के आप देख सकते हैं। नमस्कार मित्रों, मैं गजेंद्र सिंह तोमर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। हम इस तरह के सवाल कैसे करते हैं तो देखते हैं। तो हम यहाँ लिखते हैं चौंतीस गुणा चौहत्तर। सबसे पहले इसके लिए शर्त क्या है, पहले शर्त जाने, <clears throat> क्योंकि जो इनका जो टोटल है, दहाई और दहाई का जो टोटल है वो कितना होना चाहिए, तो दस होना चाहिए और दोनों संख्याएं एक जैसी होनी चाहिए, तो ये वाली ट्रिक काम करेगी। बाकी की ट्रिक आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। तो चलिए कैसे काम करता है, यहाँ लिखता हूँ दहाई गुणा दहाई प्लस इकाई, ये इसका फार्मूला है। इस फार्मूले से आप बाकी के सवाल फटाफट कर सकते हैं। सिर्फ आपको दो या चार मिनट गणित का जादू सीखना पड़ेगा और फिर आप फटाफट फटाफट सवाल कर पाएंगे। तो ये कैसे किया, सबसे पहले यहाँ देखते हैं। तो ये इकाई और इकाई का गुणा कर लेने का है। अगर ये दो अंक का नहीं है तो आप जीरो लगा सकते हैं, दो अंक का है इसलिए मैंने सोलह लिख दिया है। अब यहाँ पर क्या लिखा है, दहाई गुणा दहाई, मतलब दहाई और दहाई कितना, सात और तीन का गुणा कर देते हैं, सात तीन तिया इक्कीस, और इकाई को जोड़ देते हैं, इकाई कितना है चार, इक्कीस और चार पच्चीस। ये हुआ आपका पहला सवाल। दूसरा सवाल हम करते हैं सड़सठ गुणा सैंतालीस बराबर, तो सात सत्ते उनपचास और छः चौक कितना होता है चौबीस, और इकाई के अंक को हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे, तो चौबीस और सात इकतीस हो जाता है। अगला सवाल करते हैं तिरासी गुणा तेईस बराबर, यहाँ तीन त्रक नौ, एक ही अंक है तो यहाँ पर क्या लगा देंगे जीरो। इसी तरह से यहाँ आठ दूनी सोलह, सोलह प्लस तीन उन्नीस। इसी तरह से हमको अगला करते हैं इकतालीस गुणा इक्यावन बराबर एक एकन एक और चार पंजे बीस और एक इक्कीस हो जाता है। अगर आप एक प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो यहाँ मैं लिखता हूँ तिरसठ और यहाँ लिख देता हूँ मैं तैंतालीस। इसका गुणा करके आप फटाफट कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।